Trial dictation. मैं सन उन्नीस सौ निन्यानवे से किडनी फेलियर का मरीज हूँ विराम। मेरा सन उन्नीस सौ बानवे से इलाज चल रहा है और एक दिन छोड़कर एक दिन मेरा डायलिसिस हो रहा है, जिस बाबत मैं रिकॉर्ड पेश कर रहा हूँ जो प्रदस डी दो है। Biochemistry M B M hospital Jodhpur की जांच रिपोर्ट प्रदस डी दो है। Doctor Harpal Yadav pathology laboratory की रिपोर्ट प्रदस डी तीन है। सरोज नर्सिंग होम भिवाड़ी का ट्रीटमेंट दिनांक एक ग्यारह दो हज़ार बारह का है जो प्रदस डी चार है। अब मैं चलने फिरने की स्थिति में नहीं हूँ। Main dictation start. हस्तगत प्रकरण में अर्जी के तथ्य संक्षेप में इस प्रकार हैं कि वादी संख्या एक व दो के पिता व वादिनी संख्या तीन के पति स्वर्गीय श्री राम प्रसाद जैन की मिल्कियत की एक किता दुकान व उसके नीचे बना हुआ तहखाना जो प्लॉट संख्या सत्ताईस स्थित राजस्थान आवासन मंडल शॉपिंग कॉम्प्लेक्स कालाकुआ जोधपुर पर है, जिसकी पैमाइश पंद्रह बाई दस फुट तथा जिसके तरफ पूर्व को कॉम्प्लेक्स का चौक व तरफ पश्चिम को दुकान श्री कौशिक की तरफ उत्तर को दुकान संख्या सोलह व तरफ दक्षिण को सड़क सरकारी, जिधर दुकान का सदा निकास जारी है तथा दुकान के बगल में तरफ पूर्व व तरफ दक्षिण को ढाई ढाई फुट की चबूतरियां हैं। मैं फिटिंग नल व बिजली आदि सहित को प्रत्यर्थी ने स्वर्गीय श्री विकास जैन से जरिए लिखित किरायानामा दिनांक चौदह नौ उन्नीस सौ बानवे को, जिसके जरिए प्रत्यर्थी की किराएदारी दिनांक एक दस उन्नीस सौ तिरानवे से चालू होना तय पाया गया था। बेसरह।
किराया पंद्रह सौ रुपये मासिक किराए पर ली थी तथा इसके पश्चात उक्त दुकान के ऊपर यानी प्रथम मंजिल पर बनाए गए एक हॉलनुमा कमरा पैमाइश करीब सत्रह बाई चौदह फुट में जीना व छत पर बनी हुई एक लैट्रीन सहित जरिए किरायानामा तहरीरी दिनांक एक ग्यारह उन्नीस सौ पचानवे, जिसके जरिए प्रत्यर्थी की किराएदारी दिनांक एक ग्यारह उन्नीस सौ पचानवे से चालू होना तय पाया गया था। बेसरह किराया एक हजार रुपये मासिक पर प्रत्यर्थी ने किराए पर ली थी। विराम। राजस्थान में दिनांक एक चार दो हज़ार तीन से राजस्थान किराया नियंत्रण अधिनियम दो हज़ार एक लागू होकर प्रभावी हो गया है, तो उसकी धारा नौ में किराया पुनरीक्षण किए जाने का प्रावधान कर प्रतिवर्ष पाँच प्रतिशत बढ़ा हुआ किराया दिए जाने का प्रावधान किया गया। फिर भी प्रत्यर्थी ने उक्त अधिनियम के अनुसार बढ़ा हुआ पुनरीक्षण किराया अदा नहीं किया तो स्वर्गीय श्री लक्ष्मण प्रसाद जैन ने प्रत्यर्थी के विरुद्ध किराया पुनरीक्षण करवा कर बढ़ा हुआ किराया प्राप्त करने हेतु प्रत्यर्थी के खिलाफ प्रथम किरायानामा दिनांक चौबीस नौ उन्नीस सौ तिरानवे के जरिए दिए गए पोर्शन के लिए प्रार्थना पत्र संख्या छः सौ सैंतालीस सन दो हज़ार दस एवं द्वितीय किरायानामा दिनांक एक ग्यारह उन्नीस सौ पचानवे से दिए गए पोर्शन के लिए प्रार्थना पत्र चार सौ पचानवे सन दो हज़ार पाँच न्यायालय किराया अधिकरण Alwar में धारा नौ राजस्थान किराया अधिनियम दो हज़ार एक के तहत पेश किए जिन प्रार्थना पत्र संख्या चार सौ चौरानवे सन दो हज़ार पाँच का निर्णय दिनांक सत्ताईस सात दो हज़ार आठ से स्वीकार किया जाकर दिनांक एक दस दो हज़ार तीन से दो हज़ार तीन सौ छियालीस रुपये प्रति माह किराया पुनरीक्षित किया जाकर दिनांक चार आठ दो हज़ार तीन से दो हज़ार छः सौ।
छब्बीस रुपये प्रति माह किराया प्राप्त करने का अधिकारी माना गया। व प्रार्थना पत्र संख्या चार सौ पचानवे सन 2005 निर्णय दिनांक सत्ताईस सात दो हज़ार पाँच से स्वीकार किया जाकर दिनांक एक ग्यारह दो हज़ार तीन से सोलह सौ रुपये प्रति माह किराया पुनरीक्षित किया जाकर दिनांक चार आठ दो हज़ार तीन से सोलह सौ रुपये मासिक किराया प्राप्त करने का अधिकारी माना गया। विराम पैरा। उक्त दोनों निर्णयों के विरुद्ध प्रत्यर्थी ने माननीय अपील किराया अधिकरण जोधपुर में क्रमशः अपील संख्या दो सौ सैंतीस सन 2007 व अपील संख्या आठ सौ छियासी ऑब्लिक जीरो नौ पेश की विराम, जिन दोनों पर माननीय अपील किराया अधिकरण जोधपुर ने पारित अपने निर्णय दिनांक पाँच एक दो हज़ार सात से आंशिक रूप से स्वीकार कर अपील संख्या एक सौ सत्तासी ऑब्लिक जीरो पाँच में किरायानामा दिनांक चौबीस नौ उन्नीस सौ तिरानवे से किराए पर दिए गए पोर्शन के लिए दिनांक एक चार दो हज़ार तीन को दे किराया दो हज़ार दो सौ तेरह रुपये मासिक पुनरीक्षित करते हुए माननीय किराया अधिकरण जोधपुर का शेष आदेश दिनांक सत्ताईस सात दो हज़ार पाँच यथावत कायम रखा तथा अपील संख्या एक सौ छियासी ऑब्लिक जीरो पाँच में किरायानामा दिनांक एक ग्यारह उन्नीस सौ पचानवे से किराए पर दिए गए पोर्शन के लिए दिनांक एक चार दो हज़ार तीन से दे किराया तेरह सौ इकहत्तर रुपये प्रति माह पुनरीक्षित करते हुए माननीय किराया अधिकरण जोधपुर का शेष आदेश यथावत रखा विराम। माननीय अपील किराया अधिकरण जोधपुर द्वारा उपरोक्त दोनों निर्णय पारित किए जाने के बाद भी प्रत्यर्थी ने दिनांक तीस छः दो हज़ार छः तक का पुनरीक्षित दर से किराया अदा नहीं किया। वह दिनांक एक सात दो हज़ार छः से बिल्कुल भी किराया अदा नहीं किया। तो स्वर्गीय श्री लक्ष्मण प्रसाद जैन ने प्रत्यर्थी को एक नोटिस जरिए।
रजिस्टर्ड एडी दिनांक 21 तीन 2007 को अपने वकील श्री मिलाप चंद के जरिए दिलाते हुए दिनांक चार आठ दो हज़ार उन्नीस से माह फरवरी सन 2019 तक के बकाया किराया सत्तावन हज़ार नौ सौ नब्बे रुपये का पूर्ण माहवारी विवरण अंकित करते हुए तथा अपना बैंक खाता संख्या पाँच छः आठ छः आठ सात सात एक पंजाब नेशनल बैंक शाखा मनुमार्ग जोधपुर का सूचित करते हुए कुल बकाया किराए की राशि जमा कराने की हिदायत दी, जिस नोटिस को प्राप्त करने के पश्चात भी प्रत्यर्थी ने दिनांक उनतीस तीन दो हज़ार सात से दिनांक बाईस छः दो हज़ार सात के दरमियान विभिन्न तारीखात में कुल सत्तावन हज़ार रुपये माह फरवरी सन 2007 तक बकाया चले आ रहे उक्त बैंक खाते में किराए के पेटे जमा कराए। व इस प्रकार दिनांक बाईस छः दो हज़ार सात को भी फरवरी 2007 तक दे हुए किराए के पेटे प्रत्यर्थी की ओर फिर भी नौ सौ पचासी रुपये की किराए की राशि बकाया रही। That's all.